हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इसी रूप चैनल पर। तो सीएम मनोहर लाल से चौधरी बीरेंद्र सिंह की सियासी मीटिंग, बोले गठबंधन की क्या ज़रूरत, मुझे भी राजनीति में पचास साल हो गए, हम भी सलाह दे सकते हैं। तो हरियाणा में बीजेपी जेजेपी गठबंधन को लेकर पूर्व केंद्रीय मंत्री बीरेंद्र सिंह और मुख्यमंत्री मनोहर लाल की देर रात सियासी मुलाकात हुई। इस मुलाकात के कई मायने निकाले जा रहे हैं। हालांकि चौधरी बीरेंद्र ने संकेत दिए हैं कि यह मुलाकात सिर्फ गठबंधन पर चर्चा को लेकर हुई और कहा कि हरियाणा में बीजेपी को गठबंधन को गठबंधन की ज़रूरत नहीं, मुझे भी राजनीति में पचास साल हो गए, हम भी सलाह दे सकते हैं। तो चौधरी बीरेंद्र सिंह ने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल मान लेंगे तो ठीक है। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि लोकसभा में बीजेपी के पास वोटिंग स्ट्रेंथ है, राज्य में भाजपा दूसरी पार्टी से काफ़ी मजबूत है। उन्होंने कहा कि जो वोट पहले कांग्रेस का था वो आज बीजेपी का है। बाकी राजनीति में हालात तो बदलते रहते हैं। तो चौधरी बीरेंद्र सिंह ने कहा कि 2024 में हरियाणा में विधानसभा चुनाव होने हैं, इस बीच ये बैठक महत्वपूर्ण है। चुनाव को लेकर बीरेंद्र सिंह ने कहा कि अभी इस पर बोलना संभव नहीं है क्योंकि चुनाव इकट्ठे लड़ा जाएगा या अलग होकर, इस पर सवालिया निशान है। इस दौरान बीरेंद्र सिंह ने अपनी ही पार्टी को सलाह भी दी है। उन्होंने कहा कि लोकसभा और विधानसभा अलग ही लड़ना चाहिए, गठबंधन की क्या ज़रूरत। तो चौधरी बीरेंद्र सिंह ने कहा कि गठबंधन से कोई लाभ नहीं होने वाला है। लोकसभा चुनाव में गठबंधन से दो या तीन सीटें किसी को देनी पड़ जाएंगी। बीरेंद्र सिंह ने कहा कि पिछले विधानसभा चुनाव में जेजेपी को बीजेपी के खिलाफ वोट मिला था, वहीं आज जेजेपी के पास ही वोट नहीं है, वो तो दूसरों को क्या दिलवाएंगे। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने कहा कि हमेशा ज़मीनी हकीकत की बात करता हूं, आज जेजेपी के पास वोट नहीं है। तो पूर्व केंद्रीय मंत्री उचाना विधानसभा से पांच बार रहे विधायक, यह सीट उनकी परंपरागत सीट है। इस सीट की सियासत उनके परिवार के इर्द गिर्द की घूमती रहती है। 2019 में लोकसभा चुनाव में dushyant chautala को उनके बेटे बृजेंद्र सिंह ने हरा दिया था। इसके बाद इस सीट को चौधरी बीरेंद्र सिंह खोना नहीं चाहते हैं।